Hello students, very very good evening to all of you. हम अगेन मिले हैं अनअकैडमी पर। आप, मैं और अनअकैडमी रेगुलर मिल रहे हैं एक सुपर डुपर सेशन के साथ हमारे channel let's crack NEET UG. Students, let's crack it. मैं हूं आपके एजुकेटर, neet यूजी की बायोलॉजी की एजुकेटर Dr. Meetu Bhawnani. पिछले 7 सालों से मैं neet के स्टूडेंट्स को पढ़ा रही हूं और बाय प्रोफेशन डॉक्टर हूं। अब मैं अनअकैडमी पर आपको neet यूजी के बायोलॉजी के कोर्सेज को दूंगी channel let's crack NEET UG पर। अब आपको अनअकैडमी के, देखो मुझे मेरे साथ जुड़ने के लिए आपको अनअकैडमी के साथ जुड़ना पड़ेगा। दोबारा एक वन शॉट वीडियो के साथ आई हूं, तो फटाफट अपने फ्रेंड्स को बुलाओ, इस सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करो। अनअकैडमी और मेरे साथ जुड़ने के लिए आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप को अपने फोन के प्ले स्टोर में इंस्टॉल करना पड़ेगा। आप neet यूजी के एस्पिरेंट हैं, जैसे ही आप ऐप को इंस्टॉल करेंगे neet यूजी एक सेक्शन आएगा कोर्स का, उस पर क्लिक करना है और सब्सक्रिप्शन लेना है। क्या बेस्ट है मैं अभी बताती हूँ। जैसे ही आपने सब्सक्रिप्शन लिया, आप मेरे साथ डेली लाइव जुड़ जाओगे। वहां मैं आपको अपना पूरा जो स्ट्रक्चर्ड कोर्सेस है, जैसे प्रॉपर पीपीटी प्रेजेंटेशन, 3D, मैंने है ना रिप्रोडक्शन में एक टाइप ऑफ जिप फाइल डाली थी, वो बच्चों को बहुत पसंद आई। अब मैं धीरे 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 जल्दी स्मार्ट बोर्ड पे आ जाऊंगी तो मैं आपको 3D images से पढ़ाऊंगी। तो स्ट्रक्चर्ड कोर्स में आपके मेंटी क्विज और लाइव टेस्ट लूंगी। अभी कुछ टाइम तक कंटिन्यूअस थ्योरी पढ़ाऊंगी, फिर जैसे 10-12 चैप्टर हो जाएंगे तो उनके क्वेश्चंस को ले लेंगे। तो फिक्र मत करो, 7 जुलाई तक 2 बार neet कंप्लीट करा दूंगी। It is my promise to each and every student. Unlimited access, एक सब्सक्रिप्शन लेना है। सब्सक्रिप्शन 1 और 2 साल का बेस्ट है स्टूडेंट्स, ठीक है। 1 year and 2 year subscription is best student, best best best, very best. क्योंकि यार तैयारी कोई ऐसे थोड़ी होगी, पूरा साल भर का निचोड़ना है हमें। 2 साल का इसलिए बेटर है क्योंकि 2 साल में क्या है, आपको ज्यादा इंटरेक्शन करने का मौका मिलेगा। MB10 आप कोड यूज करिए, आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो अनअकैडमी लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करिए, neet यूजी का 1 एंड 2 ईयर 1 या फिर 2 ईयर का सब्सक्रिप्शन लीजिए और मेरा कोड यूज कर लीजिए, वहां पर आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। अब हम लोग सुपर कूल सेशन को स्टार्ट करते हैं। क्लास 12th ecosystem का टॉपिक उठा रहे हैं, one shot one video. Again कह रही हूं, neet में इसके भी 2 से 3 क्वेश्चन ऑन एन एवरेज आते हैं। छोटे छोटे बहुत सारे चैप्टर्स कर लो एक बार में स्टूडेंट, आपके 65 या 68 क्वेश्चंस ऐसे ही पक्के और सही हो रहे हैं।
अब देखो, इकोसिस्टम एक बहुत ही इजी और प्रैक्टिकल टॉपिक है इकोलॉजी का। मैं एक एक करके चैप्टर उठा रही हूँ। कुछ टाइम में मैं एनसीईआरटी अपकमिंग जो है बता देती हूँ। अपकमिंग क्या आ रहा है, एनसीईआरटी सीरीज जो लेके आ रही हूँ, ठीक है, कंप्लीट मैराथन ऑफ यूनिट। ये वही बच्चा एंजॉय कर पाएगा जो रेगुलर रहेगा, सो बी रेगुलर, ठीक है। रेगुलर नहीं रहोगे तो अपडेट नहीं मिलेगी, ठीक है। इसलिए लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, बेल आइकन पे हिट करो, अपने आप नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। Let's crack NEET UG का टेलीग्राम वाला चैनल है, उस ग्रुप में आ जाओ, मैं लिंक भेज दूंगी, वहां पर पता चल जाता है, हम लोग शेयर कर देते हैं कि ये चीजें अवेलेबल हैं, कौन सा लेक्चर कब आने वाला है, ठीक है। तो इसलिए फॉलो करना पड़ेगा, अनअकैडमी लर्निंग ऐप को इंस्टॉल कर लो स्टूडेंट्स और सब्सक्रिप्शन ले लो। इस चैप्टर में हम लोग जो कंटेंट्स पढ़ने वाले हैं वो है about ecosystem, productivity, decomposition, energy flow, ecological pyramids, ecological succession, nutrient cycle and ecosystem services. यहाँ पर ये बहुत इजी टॉपिक है, ठीक है। जैसे होता है ना कोई कोई टॉपिक माथा फोड़ी का होता है, ये बिल्कुल माथा फोड़ी का टॉपिक नहीं है। कोई भी टॉपिक पढ़ने के बाद आपको माथा फोड़ी का नहीं लगेगा, ठीक है। देखो, इकोसिस्टम एक्चुअली बता रहा है लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में इंटरैक्शन। मैं एक लिविंग कंपोनेंट हूं, मैं एक लिविंग ऑर्गेनिज्म हूं, मैं लाइफ को इंडो करती हूं क्योंकि मेरे पास वो सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिनकी वजह से मैं लिविंग हूं, ठीक है। मेरे पास ग्रोथ है, मेरे पास डेवलपमेंट है, मेरे पास कॉन्शियसनेस है, मैं रिप्रोड्यूस कर सकती हूँ, मेरे पास सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन है, टिपिकल सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन है, मेटाबॉलिज्म है, एवरीथिंग, मैं एडप्टेड हूँ, मेरे पास होम्योस्टेसिस है, हीलिंग एंड रिपेयर होती है एंड फाइनली डेथ हो जाती है, ठीक है। तो इस लाइफ स्पैन में आप इन्वायरमेंट के साथ इंटरेक्ट भी करते हो और उस इन्वायरमेंट में देखो इकोसिस्टम is self regulated, इसको चलाने के लिए कुछ नहीं चाहिए, ये खुद चलता है, खुद कंट्रोल होता है, self sustaining, self controllable, self sustaining and self controllable, structural and functional unit of nature. Biosphere, biosphere is composed of living organisms, ठीक है। अब देखो ये पर्टिकुलर कोई एरिया है, यहां पर कोई ह्यूमन बीइंग रह रहा है, ये पर्टिकुलर कोई एरिया है, ह्यूमन बीइंग रह रहा है। अब ये ह्यूमन बीइंग एयर के साथ भी जुड़ेगा, वाटर के साथ भी जुड़ेगा और सॉइल के साथ भी जुड़ेगा। तो एयर मतलब एटमॉस्फेयर, वाटर मतलब हाइड्रोस्फीयर और लैंड मतलब लिथोस्फीयर, ठीक है। तो जो बायोस्फीयर है मतलब जो different types of living organism है, मोनेरा से लेकर टिल किंगडम एनिमेलिया, पूरा का पूरा डाइवर्सिटी उठा लो, मतलब यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक से लेके आप वेल डेवलप मल्टीसेलुलर यूकैरियोटिक तक जा रहे हो, वो जुड़ रहे हैं किसके साथ? वो किसके साथ जुड़ रहे हैं? वो जुड़ रहे हैं एटमॉस्फेयर के साथ, ठीक है, हाइड्रोस्फीयर के साथ। मुझे सांस लेने के लिए एयर की जरूरत है, मुझे ऑक्सीजन इंटेक करना है, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालनी है, मुझे पानी की जरूरत है H2O की, मुझे लैंड चाहिए रहने के लिए, खेती बाड़ी करने के लिए और वेरियस एक्टिविटीज बनाने के लिए। मुझे घर तो लैंड पे ही मिलेगा, हवा में और पानी में तो मैं रह नहीं सकती हूँ। मेरी बॉडी उस तरीके से एडॉप्टेड थोड़ी है कि मैं लाइफ टाइम पानी में रह सकती हूँ। मुझे टेरेस्ट्रियल हैबिटेट चाहिए। I can enjoy in swimming pool, I can enjoy in rainy season, but permanently I can not sustain in hydrosphere, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन पूछा गया है। Term ecosystem introduced by scientist Tansley in the year 1935। Scientist पर और ईयर पर पता नहीं कितनी बार क्वेश्चन पूछा गया है, हर कभी कभार तो 3-4 साल रिपीट होता गया, रिपीट होता गया। अब देखो यहां पर हम लोग बात कर रहे हैं ले दे के इंटरैक्शन की, ले दे के किसके बारे में बात कर रहे हैं? इंटरैक्शन की। किसके बारे में बात कर रहे हैं स्टूडेंट्स? इंटरैक्शन की। अब मुझे एक बात बताओ कि कोई ऑर्गेनिज्म अगर टेरेस्ट्रियल हैबिटेट में रहेगा तो वो भी इंटरैक्ट कर सकता है, अगर एक्वेटिक में रहेगा तो वो भी इंटरैक्ट कर सकता है, छोटे एरिया वाला भी इंटरैक्ट कर सकता है, बड़े एरिया वाला भी इंटरैक्ट कर सकता है। तो अगर टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है, कोई भी इकोसिस्टम है, उसमें दो कंडीशंस है, बायोस्फीयर होना चाहिए और एबायोटिक कंपोनेंट कोई भी हो सकता है। वैसे तो तीनों ही इन्वॉल्व है क्योंकि एयर भी जरूरी है, वाटर भी जरूरी है और लैंड भी जरूरी है, ठीक है। तो कोई भी इकोसिस्टम है उसमें अगर दो कंपोनेंट है, बायोटिक एंड एबायोटिक, तो आप उसको इकोसिस्टम डिक्लेयर कर दो, लेकिन उन दोनों के बीच में इंटरैक्शन भी होना चाहिए। बायोटिक कंपोनेंट्स एबायोटिक कंपोनेंट्स पे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली डिपेंडेंट होते हैं, ठीक है। तो टेरेस्ट्रियल में क्या आएगा, जैसे फॉरेस्ट है, बड़े बड़े वृक्ष हैं, फॉरेस्ट हैं, उनमें प्लांट्स उगे हुए हैं, लोग उनको यूटिलाइज कर रहे हैं, बर्ड्स बैठ रही हैं, एनिमल्स बैठ रहे हैं, पानी को पी रहे हैं, इंटरेक्ट कर रहे हैं, फिर वो मर रहे हैं तो डीकंपोज हो रहे हैं, तो they are involving in recycling. फिर वाटर और एक्वेटिक इकोसिस्टम देखो, this is a forest, ठीक है, this is desert, terrestrial. Dry और जेरिक कंडीशन ज्यादा रहती है, ड्राई, एरिड और जेरिक कंडीशंस।
ठीक है। अब this is garden, this is pond, this is lake and this is sea, और आप ओशियन भी कह सकते हो, ठीक है। अब देखो एक्वेटिक में fresh water, less salt concentration, ठीक है, marine water, more water concentration, less water, more salt concentration. I am so sorry students, ठीक है, गेटिंग my point. अब आता है इसमें पॉन्ड्स आ गए, लेक्स आ गए, स्ट्रीम्स आ गई, सीज एंड ओशियंस आ गए। नेचुरल ecosystem, नेचुरल ecosystem मतलब नेचर ने क्रिएट कर दिया, अब इंटरैक्ट करो। मैन क्रिएट करेगा तो एंथ्रोपोजेनिक, इसमें फॉरेस्ट एंड मरीन ecosystem. अगर मैन मेड क्रिएट होगा तो मेंटेन्ड बाय ह्यूमंस, जहां पर भी ह्यूमंस का इन्वॉल्वमेंट आ गया, आर्टिफिशियल, मैन मेड या फिर एंथ्रोपोजेनिक बोलोगे। आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपगेशन देखा था उसी तरीके से, ठीक है। अब देखो एग्रीकल्चर, गार्डन, एक्वेरियम, घर में छोटा सा एक्वेरियम है, पानी डाल दिया, खाना डाल दिया, फिशेस डाल दी, तो फिशेस एयर के साथ भी इंटरेक्ट कर रही है, dissolved oxygen in the water, ठीक है। जैसे फिश है, ये फिश एक्वेरियम में है, अभी क्या कर रही है, आपने इसको फूड दिया, वाटर, ठीक है, और ऑक्सीजन। तो वाटर मतलब हाइड्रोस्फीयर, ऑक्सीजन मतलब एटमॉस्फेयर। Is it clear? उसके बाद देखो agriculture and agro ecosystem is the largest. Agriculture मतलब बड़े बड़े खेत खलियान बना रखे हैं और बायोटिक एबायोटिक कंपोनेंट्स डिपेंड कर रहे हैं। साइज पे स्मॉल, लार्ज, स्मॉल मतलब छोटा है, लार्ज मतलब बहुत बड़ा है, नैनो मतलब बहुत ही छोटा है। जैसे कोई भी लॉग ऑफ वुड है, ठीक है, लॉग ऑफ वुड है, उस पे फंगस ग्रो कर गया, उसको थोड़ा सा मॉइस्चर है, पानी मिल रहा है, ठीक है, एयर है, मॉइस्चर है, एयर है, तो फंगस क्या है, लिविंग है, ये एबायोटिक, ठीक है। अब मेगा इकोसिस्टम, गजब का बड़ा इकोसिस्टम, ठीक है। मीजो इकोसिस्टम फॉरेस्ट, बहुत बड़ा भी नहीं है, बहुत छोटा भी नहीं। अब देखो बायोस्फीयर एक ग्लोबल इकोसिस्टम क्यों है? क्योंकि ये एक इकोसिस्टम है, यहां पर सनलाइट है, सनलाइट यूटिलाइज हो रही है, बायोमास फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है, जो कि ग्रीन प्लांट्स और प्रोड्यूसर्स करेंगे, ठीक है। ये ट्रांसफर होगा, ट्रांसफर होगा, फिर डेड हो जाएगा। That means it receives, ये एक ओपन सिस्टम है। ओपन मतलब एक्सचेंज चलता रहता है, लेता भी रहता है, देता भी रहता है। Receives input in the form of solar energy, it results in productivity, पैदावार, खाना बनाना, सिंथेसिस ऑफ ऑर्गेनिक फूड, जिसका क्रेडिट पूरा ग्रीन प्लांट्स को जाता है। बोलते हैं ना, वृक्ष की लोग पूजा करते हैं, उन्हें काटते नहीं है, क्योंकि अगर वो नहीं होंगे तो our survival is literally impossible, ठीक है। उसके बाद ओके ना, each component the whole ecosystem give out energy as well as waste matter. अब ऑर्गेनिज्म डेड हो गए, डिकम्पोजर्स आ गए, तो एक तरीके से वहां से भी जो ऑर्गेनिक मैटर है वो इनऑर्गेनिक में कन्वर्ट होगा और वापस से क्या हो जाएगा, रिसाइकिल हो जाएगा। जैसे ऑर्गेनिक मैटर है, ठीक है, ये क्या है, ऑर्गेनिक मैटर है, ये डेड हो गया, डेड से क्या निकल गया, इनऑर्गेनिक मैटर, और ये इनऑर्गेनिक मैटर वापस से घुल गया। बोलते ना, मिट्टी से ही आना है और मिट्टी में ही मिल जाना है। अपन बायोमोलिक्यूल्स में देखेंगे आगे कि जो मेरी बॉडी में एलिमेंट्स हैं वही के वही एलिमेंट्स सॉइल में भी हैं। कॉम्पोजिशन और जो थोड़ा सा परसेंटेज है वो वेरी कर सकता है, ठीक है। Therefore regular energy is essential for maintaining an ecosystem. दिन भर काम करना है तो एनर्जी चाहिए, सनलाइट। अब इतना सारा काम हो रहा है तो बैलेंस और कोऑर्डिनेशन भी चाहिए, बैलेंस एंड कोऑर्डिनेशन, ठीक है। हम किसी भी अगर जगह काम कर रहे हैं, हमारे ऊपर एक बॉस होता है, वो हर चीज को कोऑर्डिनेट करता है, हमारी एक्टिविटीज पे आय रखता है कि हम सही कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है। So represent homeostasis of an ecosystem. Homeostasis means equilibrium maintain करना, प्रॉपर एक एनवायरनमेंट को मेंटेन करना, ठीक है। An ecosystem maintains a functional balance और relatively stable state of equilibrium, क्योंकि दिन भर एक्सचेंज चल रहा है, ठीक है। होम्योस्टेसिस कभी कभार ये फ्लक्चुएट हो जाता है ड्यू टू सर्टेन फैक्टर्स, ठीक है, मैं बताती हूँ वो क्या है। अब क्या है दूसरी बात, ये एक सेल्फ रेगुलेटेड सिस्टम है। फीडबैक सिस्टम का मतलब क्या होता है, आपने किसी को कुछ दिया, आपको फीडबैक मिल गया। जैसे आप बोलते हो ना कि यार मैंने आज ये बनाया है, मैंने खाना बनाया है, खा के देखना और फीडबैक देना, तो फीडबैक पॉजिटिव भी आ सकता है और फीडबैक नेगेटिव भी आ सकता है, ठीक है। उसके बाद इकोसिस्टम दो कंपोनेंट का बना हुआ है, बायोटिक, एबायोटिक। बायोटिक मतलब लिविंग कंपोनेंट्स, ठीक है। लिविंग कंपोनेंट्स में कौन से कौन से आते हैं, मोनेरा हो गए, प्रोटिस्टा हो गए, फंजाई, प्लांटे, ठीक है students, and Animalia. Getting my point? Producers जो खाना बनाते हैं, कंज्यूमर्स जो खुद खाना नहीं बना सकते हैं, डीकम्पोजर्स जो खुद खाना नहीं बना सकते हैं पर डेड एंड डिकिंग ऑर्गेनिज्म पे रहते हैं, ठीक है। एबायोटिक मतलब climatic factors, edaphic factor. Climatic मतलब मेनली देखो, इडैफिक फैक्टर्स का मतलब ये होता है, अगर हम सॉइल के बारे में बात करें तो ये पर्टिकुलरली क्या है, टोपोग्राफिक फैक्टर्स। क्या है? टोपोग्राफिक फैक्टर, जैसे सॉइल की फर्टिलिटी, सॉइल का टेक्सचर, सॉइल का कलर, एवरीथिंग, ठीक है। किसी रीजन में कैसी बरसात है, ह्यूमिडिटी है, मॉइस्चर है, लाइट है, वाटर है, टेम्परेचर, ये सारे क्लाइमेटिक फैक्टर्स आते हैं। बोलते ना यहाँ का क्लाइमेट हमेशा प्लीजेंट रहता है, यहाँ बहुत गर्म है, यहाँ बहुत ज्यादा है। तो वाटर क्या हो गया, हाइड्रोस्फीयर, ये एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है। प्लांट्स, ठीक है, एयर हो गया, सॉइल हो गया। अब ये सब इंटरैक्शन कर रहे हैं, पर ये सब बहुत ही बैलेंस वे में इंटरैक्ट करेंगे, एक इक्विलिब्रियम मेंटेन रहेगा, ठीक है। ये बायोटिक एबायोटिक हो गए आपके। उसके बाद देखो यहां पर क्या है, हमने सारे फैक्टर्स को काउंट किया है, जैसे salinity, exposure to air, extreme temperature, बहुत ज्यादा ठंड है, बहुत ज्यादा गर्मी है, लैक ऑफ सनलाइट, ठीक है। अब देखो पैरासिटिज्म मतलब dependent on host, dependent on host body, host किसी भी अदर लिविंग ऑर्गेनिज्म पर, अदर लिविंग ऑर्गेनिज्म पर, ठीक है students. Predation, competition for food, competition for space, it is all includes within parasitism. अब देखो जब आप बायोटिक कंपोनेंट्स के बारे में बात करते हो तो हमारे पास तीन तरीके के फैक्टर्स आते हैं, प्रोड्यूसर्स, कंज्यूमर्स एंड डीकम्पोजर्स, और इनकी वजह से ही आगे चलकर फूड चेन और फूड वेब क्रिएट होती है। मतलब जो फ्लो ऑफ एनर्जी है, जो फ्लो ऑफ बायोमास है, देखो बायोमास का मतलब क्या है, फूड प्रिपरेशन। जब मैं फूड को खाती हूं तो मेरी बॉडी में एनर्जी ऑटोमेटिकली आ जाती है, तो फ्लो ऑफ फूड होगा तो फ्लो ऑफ एनर्जी भी होगा, ठीक है। अब देखो different biotic components are connected, that is the basis of food chain and food web, and food web. Getting my point? अब तीन तरीके कैसे ऑर्गेनिज्म है, देखो यहां पर हमने बात की प्रोड्यूसर्स, consumers and decomposers. ठीक है, क्या होगा? प्रोड्यूस, देखो ये क्या है, ये यूनिडायरेक्शनल है, चाहे फ्लो ऑफ एनर्जी हो या फ्लो ऑफ फूड हो, पूरा का पूरा यूनिडायरेक्शनल होगा। डीकम्पोजर से प्रोड्यूसर्स में नहीं जाएगा, सॉरी डीकम्पोजर से कंज्यूमर में नहीं जाएगा, कंज्यूमर से प्रोड्यूसर्स में नहीं जाएगा। ठीक है, flow of biomass as well as energy, flow of biomass and energy. ठीक है, अब प्रोड्यूसर्स कौन से होंगे जो खाना बनाएंगे, जो खाना प्रोड्यूस करेंगे? कौन से प्लांट्स ऐसे हो सकते हैं जिनके पास क्लोरोफिल होता है, जिनके पास क्या होता है? क्लोरोफिल होता है। क्लोरोफिल होना मैंडेटरी है, जो ग्रीन कलर पिगमेंट है जो सनलाइट को ट्रैप करेगा, ट्रैप सनलाइट, जो CO2 को फिक्स करेगा, सनलाइट को ट्रैप करेगा, CO2 को फिक्स करेगा, H2O को यूटिलाइज करेगा, तब जाके ग्लूकोज बनाएगा। ठीक है, अब देखो क्या यूटिलाइज कर रहा है, इनऑर्गेनिक मैटर, जैसे CO2 plus H2O, ठीक है, सनलाइट, फोटोसिंथेसिस में कल या परसों में उठाने वाली उसमें क्लियर कर दूंगी। CO2 plus H2O plus sunlight और C6H12O6 plus oxygen. तो ग्रीन प्लांट्स एक तरीके से CO2 fixers हैं, रिसाइकलिंग ऑफ गैस करा रहे हैं, CO2 को ले रहे हैं, ऑक्सीजन को दे रहे हैं, और ऑक्सीजन हमें जरूरत है। ठीक है, तो उनके पास ग्रीन कलर पिगमेंट होता है, ऑर्गेनिक फूड बनाएंगे, ग्लूकोज। अब मैं थोड़ा सा पेन कलर चेंज करती हूं। मजा आ रहा है स्टूडेंट्स? मुझे लगता है सेशन तो बहुत इंटरेस्टिंग होता है, तभी बच्चे बहुत सारे आने लग गए हैं। अब देखो बहुत सारे बच्चे आओ, खूब लाइक शेयर और सब्सक्राइब करो स्टूडेंट्स। ठीक है, अपना कनेक्शन फॉरएवर होना चाहिए। Producers also maintain carbon dioxide, CO2 fixers. Getting my point? हम ये कह सकते हैं कि ग्रीन प्लांट्स पर एनम को काउंट करूं, पूरे साल को काउंट करूं तो 4 into 10 raised to power 9 CO2 को वो फिक्स करते हैं। इतना फिक्स, चाहे एल्गी ले लो, ब्रायोफाइट ले लो, वैस्कुलर टेरिडोफाइट ले लो, ब्लू ग्रीन एल्गी ले लो, आप ये फोटोसिंथेटिक प्रोटिस्ट ले लो, कीमोसिंथेटिक ले लो, सब खाना बना रहे हैं, सब नेचर में बायोमास बना रहे हैं। ठीक है, अब प्लांट्स टेरेस्ट्रियल भी होंगे, एक्वेटिक भी होंगे, ठीक है। एक्वेटिक में सरफेस पर भी हो सकते हैं, ठीक है, और डीप भी। कंज्यूमर्स क्या होंगे स्टूडेंट्स? कंज्यूमर्स क्या होते हैं? कंज्यूमर्स जो कंज्यूम करते हैं, खुद खाना नहीं बना पाते हैं, ये क्या होते हैं? ये अदर लिविंग, सो सॉरी यहां पर मैं कंज्यूमर लिख रही हूं, ठीक है। डिपेंडेंट, ये डायरेक्टली डिपेंडेंट होंगे प्लांट्स पर। इनमें वैरायटी आती है, भाई मुझे खाना नहीं बनाना आता, मैं खुद खाना नहीं बना सकती, तो या तो मैं प्लांट को खाऊंगी या तो मैं एनिमल को खाऊंगी। तो या तो मैं प्लांट पे डायरेक्टली डिपेंडेंट हूं या मैं एनिमल पर डायरेक्टली डिपेंडेंट हूं, और जिस एनिमल पे मैं डिपेंडेंट हूं वो एनिमल भी तो प्लांट पे डिपेंडेंट हो सकता है, तो इसलिए हर्बीवोर्स एंड कार्निवोर्स, ठीक है। ऑब्वियसली बात है डीकम्पोजर्स भी एक तरीके के टाइप ऑफ कंज्यूमर्स हैं, ठीक है, पर उनका मोड ऑफ न्यूट्रिशन थोड़ा सा डिफरेंट होता है, इसलिए हम उनको अलग काउंट कर रहे हैं। यहां पर क्या हम डायरेक्टली इगल्फ करते हैं, फैगोसाइट करते हैं, तो फैगोट्रोप्स। अब ये हर्बीवोर्स भी हो सकते हैं और ये कार्निवोर्स भी हो सकते हैं, ठीक है। हर्बीवोर्स मतलब डायरेक्टली डिपेंडेंट, एक तरीके से ओनली प्लांट ईटर्स, ये सिर्फ प्लांट को खाकर जिंदा रह सकते हैं, ये किसी और एनिमल को खा के जिंदा नहीं रह सकते या कुछ और भी नहीं खा सकते। एनिमल फ्लैश ईटर, इसलिए इनका जो कैनाइन है, C for carnivore, C for carnivore, बहुत प्रोमिनेंट होता है फ्लैश को टीयर आउट करने के लिए, ठीक है। अब आते हैं हर्बीवोर्स। अब देखो अब जैसे जो कंज्यूमर्स हैं ये दो तरीके के हो गए। तो फर्स्ट है फर्स्ट ऑर्डर कंज्यूमर्स, जो डायरेक्टली ग्रीन प्लांट्स पे डिपेंडेंट हैं। अब ये धरती पर भी हो सकते हैं, पानी में भी हो सकते हैं, तो टेरेस्ट्रियल एंड एक्वेटिक। एक तरीके से ये जो प्रोटोजोअन्स हैं वो जू प्लैंक्टन्स। डियर है, रैबिट है, माउस है, स्क्विरल है, ग्रास हॉपर है, ये सिर्फ और सिर्फ प्लांट खा सकते हैं, directly dependent on plant. Herbivores are key industry animals, herbivores are key industry animals by Elton. अभी आप देखोगे हम लोग इकोलॉजिकल पिरामिड्स को देखेंगे। इकोलॉजिकल पिरामिड्स को एल्टोनियन पिरामिड्स कहते हैं क्योंकि उनको साइंटिस्ट एल्टोन ने कहा था। Getting my point? अब देखो carnivores, they are second order consumers. Getting my point? जैसे फ्रॉग है, सेंटीपीड है, जैकॉल है, ओनली एनिमल ईटर्स, ठीक है। अब देखो carnivores which feed on primary carnivores, हम ये कह सकते हैं, इसको ध्यान से देखो, हर्बीवोर्स हैं, हर्बीवोर्स पे जो कार्निवोर्स डिपेंड हैं वो होंगे प्राइमरी कार्निवोर्स। प्राइमरी कार्निवोर्स के बाद कोई ऑप्शन नहीं है, उनको इन्हीं पे ही डिपेंड करना है। फिर आते हैं सेकेंडरी कार्निवोर्स, ऐसे करके टर्शियरी भी आएंगे और टॉप कार्निवोर्स भी आएंगे, ठीक है। फिर tertiary carnivores, getting my point, ठीक है। अब टॉप कार्निवोर्स, इनको कोई नहीं खा सकता पर ये सबको खा सकते, obviously lion, very very powerful animal. Decomposers, इनको डिग्रेडर्स भी कहते हैं, स्केवेंजर्स भी कहते हैं और सेप्रोफाइट्स भी कहते हैं, ठीक है। रिड्यूसर्स भी कहते हैं क्योंकि ये रिड्यूस करते हैं कॉम्प्लेक्स को सिंपलर में और बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं रिसाइकलिंग में। कोई भी डेड एंड डिकिंग ऑर्गेनिज्म है उसको क्या करना है, डिग्रेड करना है, क्योंकि नेचर को उससे क्लीन करना है, वरना पड़ा पड़ा सड़ जाएगा। कॉम्प्लेक्स बॉडी को छोटे में तोड़ा, तोड़ने के लिए क्या चाहिए, एंजाइम्स, ठीक है। तो एब्जॉर्प्टिव मतलब अगर ये किसी डेड एंड डिकिंग ऑर्गेनिज्म पे बैठ रहे हैं, उनको खा रहे हैं, उनका कॉम्प्लेक्स पार्ट सिंपलर में खत्म कर रहे हैं, तो खुद भी खा लेते हैं, खुद का पेट भी भर लेते हैं और थोड़ा बहुत छोड़ देते हैं सॉइल की फर्टिलिटी को इंक्रीज करने के लिए। मतलब कॉम्प्लेक्स बॉडी के अंदर भाई प्लांट है, उसमें ग्लूकोज बना, उसके पास ऑर्गेनिक मैटर है, एनिमल ने प्लांट को खाया, उसमें भी ग्लूकोज चला गया, ऑर्गेनिक मैटर है, तो ऑर्गेनिक मैटर को दोबारा इनऑर्गेनिक में कन्वर्ट करना है और फिर वही ग्रीन प्लांट्स इनऑर्गेनिक को यूज करके ऑर्गेनिक बनाएंगे। So this is the recycling of nutrients, absorptive mode of nutrition. Getting my point? अब स्मॉल साइज होते हैं इसलिए माइक्रो कंज्यूमर्स, तो कंज्यूमर्स को मैक्रो कंज्यूमर, डिकम्पोजर्स को माइक्रो कंज्यूमर। अब देखो एबायोटिक कंपोनेंट्स ऐसे आपके सिलेबस में नहीं है, थोड़ा सा neet के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रही हूं। एबायोटिक मतलब नॉन लिविंग कंपोनेंट्स। देखो यहां पर आएगा टेम्परेचर, हर ऑर्गेनिज्म को एक पर्टिकुलर टेम्परेचर चाहिए सरवाइव करने के लिए, क्योंकि बॉडी में होते हैं एंजाइम्स। एंजाइम्स के काम करने से ही मेटाबॉलिज्म चलता है, और एंजाइम्स को काम करने के लिए अगर एक बेहतरीन टेम्परेचर मिल जाए तो मेटाबॉलिज्म अच्छा होगा, मेटाबॉलिज्म अच्छा होगा तो सर्वाइवल अच्छा होगा, ठीक है। तो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर चाहिए, ये रेंज है, ठीक है, मेनली एंजाइमेटिक एक्टिविटीज के लिए। और हमें कहीं ना कहीं जो टेम्परेचर का रिलेशन है वो लाइट से भी होता है। जैसे आज सनलाइट बहुत ज्यादा थी तो टेम्परेचर ज्यादा था, सन है ही नहीं, टेम्परेचर कम है, ठीक है। अब देखो यहां पर अगर हम पोइकिलोथर्मल की बात करें, कोल्ड ब्लडेड ऑर्गेनिज्म, बाहर अगर टेम्परेचर कम है तो ये भी अपनी बॉडी का टेम्परेचर कम कर लेते हैं, बाहर अगर टेम्परेचर ज्यादा है तो ये भी अपनी बॉडी का टेम्परेचर ज्यादा कर लेते हैं। मतलब इनकी बॉडी का कोई भी कांस्टेंट टेम्परेचर नहीं होता है। Not able to do homeostasis, not able to do homeostasis. और होम्योथर्मल, अब होम्यो नाम ही बता दिया है, होम्यो मतलब एबल टू do homeostasis, अपनी बॉडी का एक कांस्टेंट टेम्परेचर मेंटेन करके चलते हैं, बाहर कुछ भी हो कुछ भी मैटर नहीं है। इसलिए यहां पर हम लोग काफी हद तक एडेप्टेशंस और एक्लेमेटाइजेशन की बात करते हैं, ठीक है। और देखो जैसे पोइकिलोथर्मल एनिमल्स है, आपने देखा होगा लिजर्ड बहुत लंबी विंटर स्लीप पे चली जाती है या माउसेस हैं, तो कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स बशर्ते अपना टेम्परेचर बाहर के टेम्परेचर के हिसाब से मेंटेन करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अगर मान लो आउटर टेम्परेचर बहुत एडवर्स है, बहुत ज्यादा है, इतना नहीं बढ़ा सकता हूं, बहुत कम है, इतना नहीं घटा सकता हूं, तो फिर आपको हाइबरनेशन, उन ऑर्गेनिजम्स को हाइबरनेशन या फिर एस्टिवेशन की हेल्प लेनी पड़ेगी, ठीक है। Sleep of 6 months, quiescent stage में है, डेथ नहीं हुई है, 6 month to cope up with adverse conditions, to cope up with adverse condition. अब लाइट है, वही मेन क्या है, जो सोर्स है वो सनलाइट है, सबको सनलाइट चाहिए, कोई भी ऑर्गेनिज्म है उसको सनलाइट चाहिए। रेट ऑफ फोटोसिंथेसिस उस पर डिपेंड करेगा, फोटो पीरियोडिज्म उस पर डिपेंड करेगा, प्लांट का ग्रोथ एंड मूवमेंट उस पर डिपेंड करेगा, ऑक्सिन वर्क उस पर डिपेंड करेगा, ठीक है।
ब्रीडिंग एंड माइग्रेशन, जैसे कुछ ऑर्गेनिज्म है यहाँ पर बहुत लाइट है, बहुत टेम्परेचर बढ़ गया है, नहीं रह सकते, माइग्रेट करना। वाटर, वाटर सबको चाहिए, ठीक है। यहाँ पर अगर हम एक्वेटिक की बात करें तो अगर हम खुद कहें कि अर्थ का अगर आप कंसीडर करो ना 80 to 90%, या आप कह सकते हो कि अगर हम कहें तो 97% आपका अर्थ वाटर से घिरा हुआ है। मेरी बॉडी में 80 to 85% से वाटर है। ब्लड का plasma water, body fluid water, lymph fluid water, everything required water. Metabolism के लिए वाटर चाहिए, डाइजेस्टिव एंजाइम्स हाइड्रोलाइटिक है उनके लिए वाटर चाहिए, हर रिएक्शन के लिए वाटर चाहिए, ठीक है। तो सबको वाटर चाहिए। अब जीरोफाइट जब कंडीशंस है, जब बहुत ही ज्यादा ड्राई और एरिड कंडीशन है, सनलाइट बहुत ज्यादा है, वाटर नहीं है, उस समय एडप्ट करना पड़ेगा। Hydrophytes, air storing parenchyma, aerenchyma, जो ब्योएंसी प्रोवाइड करते हैं, ब्योएंसी मतलब पानी के सरफेस पर तैरने की क्षमता देते हैं। अब आता है इकोसिस्टम फंक्शंस। अच्छा, मैं एक चीज और लिखा देती हूं, aquatic required for survival, indirectly हम लोग कह रहे हैं मेटाबॉलिज्म। हर ऑर्गेनिज्म को पानी चाहिए, बायोमोलिक्यूल को हम इनऑर्गेनिक, बायोमोलिक्यूल चैप्टर में हम लोग वाटर को इनऑर्गेनिक में डाल देते हैं, ठीक है। इकोसिस्टम फंक्शन, देखो इकोसिस्टम का फंक्शन करवाना है, इकोसिस्टम क्या क्या काम करेगा, productivity, decomposition, energy flow and nutrient cycling. देखो हर कंपोनेंट इंटर रिलेटेड है। अगर हम प्रोडक्टिविटी के बारे में बात करते हैं, प्रोडक्टिविटी का मतलब क्या होता है? Green plants produce food, green plants produce food. अब ये कॉन्सेप्ट समझो, लिखा सब कुछ है। ग्रीन प्लांट्स ने खाना बनाया, वो है उनकी प्रोडक्टिविटी, बायोमास, पर्टिकुलर एक एरिया में बैठकर पर्टिकुलर एक टाइम को लेकर, ठीक है। तो उसका मेजरमेंट कैसे होता है, कितना खाना बनाया उस पर और एनर्जी के बेसिस पर, क्योंकि फूड हैज एनर्जी। कोई भी ग्रीन प्लांट है, एक पर्टिकुलर उसका एरिया है, ठीक है, एक ग्रीन प्लांट है, वो पर्टिकुलर एरिया में है, एक पर्टिकुलर टाइम में है, वो क्या करेगा, फोटोसिंथेसिस करेगा, जिससे कि फूड बने, बायोमास बने, एनर्जी बने, ठीक है। तो उसने पर्टिकुलर एरिया और टाइम में बैठकर खाना भी बना लिया, उसके अंदर एनर्जी भी स्टोर है, तो आप उसके खाने के वजन से भी उसको मेजर कर सकते हो, gram per metre square per year, या उसको एनर्जी से काउंट कर लो, kilo calories per metre square plus year. ये जो मीटर है ये एरिया बता रहा है, ये जो ईयर है ये टाइम बता रहा है, ग्राम वजन बता रहा है, किलो कैलोरीज एनर्जी बता रहा है, ठीक है, यूनिट है उसकी, हम लोग इंडिकेटर डिनोट कर रहे हैं। तो प्लांट ने क्या खाना बनाया, अब अगर प्लांट खाना बनाएगा तो उसको अपने सर्वाइवल के लिए भी खाना चाहिए, तो वो खुद भी यूटिलाइज करेगा, खुद थोड़ा स्टोर भी करेगा और दूसरों को भी दे देगा, ठीक है। तो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी का मतलब क्या है? ग्रीन प्लांट ने जो भी बनाया, जो भी बायोमास बनाया, उसमें जितनी भी एनर्जी कंटेन थी वो सब प्राइमरी प्रोडक्टिविटी में आ जाती है। ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी का मतलब क्या है? Total organic matter synthesized by producer by photosynthesis per unit area per unit time is gross primary productivity. जो भी प्लांट ने एक बार में बना लिया, जो भी खाना प्लांट ने एक बार में बना लिया पर एरिया में बैठकर, पर टाइम को लेकर, वो है ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। ग्रॉस मतलब पूरा ग्रॉस लिया है आप, एक साथ जो भी करना था कर लिया, ठीक है। अब वो खाने को क्या करेगा? यूटिलाइज भी करेगा खुद से, स्टोर भी करेगा, शेयर टू अदर्स, ठीक है। ये आपको काउंट नहीं करना है। ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी में ये सब आपको काउंट नहीं करना है। क्यों? It include the weight of organic matter added in the body the producer plus the losses suffered by them due to respiration, grazing, other damages. कहने का क्या मतलब हुआ? प्लांट खड़ा है, उसको सारी फेवरेबल कंडीशंस मिल गई, फोटोसिंथेसिस किया, बायोमास प्रोड्यूस हुआ, फूड बना, एनर्जी बनी, उसने फूड भी बनाया, एनर्जी भी ली, खुद भी खाया, अपने मेटाबॉलिज्म में अदर अदर जगह भी यूज किया। भाई प्लांट ग्रोथ डेवलपमेंट कराना है तब भी खाना चाहिए, रेस्पिरेशन कराना है तब भी खाना चाहिए, रिप्रोडक्शन कराना है तब भी खाना चाहिए, ठीक है, और उसने दूसरों को भी दे दिया। सब कुछ मिला लो ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। और नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी मतलब प्लांट ने जो भी मैन्युफैक्चर किया खाना, उसमें से उसका मेटाबॉलिज्म माइनस कर दो। मतलब मैंने जो बनाया, मतलब मैंने जो कमाया माइनस जो मैंने खर्चा किया, खर्चा करने के बाद क्या बचेगा? नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, ठीक है। तो एनपीपी क्या हुआ? GPP minus respiratory losses. Difference between net primary and gross. Gross क्या होता है? Amount of organic matter synthesized by producers, ठीक है, amount of organic matter stored by producers, ठीक है। उसके बाद बॉडी वेट जो कि खाना खाया प्लस जो भी लॉसेस वो करेगा सब प्लस कर दो, माइनस मत करना, ठीक है। उसके बाद नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी is जितना ऑर्गेनिक मैटर उसने किया है और जितना गवा दिया है, ठीक है। सपोज करो आउटपुट या 100 है, ठीक है। अपन कह सकते हैं कि जो एक्सपेंसेस हैं वो 10 रुपीज हैं, तो एनपीपी क्या हुआ, 100 माइनस 10 90, 90। ऐसे प्रैक्टिकल एग्जांपल भी आप समझ सकते हो, ठीक है। अब एनपीपी कब आएगा, 90 रुपीज आपके पास कब बचे, जब आपने 100 रुपीज कमाए, ठीक है। तो NPP directly dependent upon gross primary productivity. Secondary productivity का मतलब क्या है? सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी मतलब जैसे ये प्रोड्यूसर्स हैं, ये प्रोड्यूसर्स हैं, ठीक है, इन पे कौन डिपेंडेंट है, कंज्यूमर्स। इनके पास जो भी जीपीपी या जो भी एनपीपी था वो किसमें चला गया, इन पे चला गया। अब ये क्या कर रहे हैं, इनको यूटिलाइज कर रहे हैं। भाई हमने जैसे हमने गेहूं लेके आए हैं तो गेहूं प्लांट का प्रोडक्ट, लेकिन गेहूं में से रोटी बनाना तो मेरा काम है ना, तो मैंने आज जितना बायोमास बनाया वो सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी है। मतलब कंज्यूमर्स जितना बायोमास बनाते हैं प्रोड्यूसर्स पे डिपेंड रहकर, वो सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी है। मतलब biomass by consumers depending on producers. तो इनके पास भी तो बायोमास ले दे के बायोमास और एनर्जी प्रोड्यूसर्स से ही आएगी ना। अब डिफरेंस क्या है, देखो, rate of synthesis by producers, rate of synthesis by consumers, comparatively quite high, obviously कम ही होगा क्योंकि जब बायोमास और एनर्जी एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे में जाती है तो घट के ही जाती है, सिर्फ 10% जाता है according to Lindemann's 10% law. Synthesis of fresh organic, synthesis of organic matter from organic matter. Starch organic matter है, रोटी बना ली वो भी ऑर्गेनिक मैटर है। अब डीकंपोजिशन क्या होता है? डीकंपोजिशन मतलब कॉम्प्लेक्स डेड ऑर्गेनिज्म, ठीक, सिंपलर ऑर्गेनिज्म। ले दे के जो कॉम्प्लेक्स में ऑर्गेनिक मैटर था उसको आपने इनऑर्गेनिक में कन्वर्ट कर दिया। डीकंपोजर्स ने, डीकंपोजर्स बैक्टीरिया है, सारे बिल्कुल microscopic unicellular bacteria and fungi की कैटेगरी ही आएगी, ठीक है। 3 स्टेप्स में होता है, फ्रेगमेंटेशन ऑफ डेट्राइटस, डेड, उनको काटो, बड़ी चीज को छोटी में कन्वर्ट करना है तो काटना पड़ेगा। कैटाबॉलिज्म और लीचिंग मतलब इनऑर्गेनिक मैटर का फॉर्मेशन, उसका रिलीज, ठीक है।
तो सपोज करो यहां पर कोई सॉइल है, मैं इसमें डेट्राइटस ऐड कर दूं और फिर इसका डीकंपोजिशन कराऊं तो मुझे क्या मिलेगा बताओ? मैंने सॉइल में इनऑर्गेनिक मैटर मिनरल्स ऐड कर दिए हैं, तो अगर मैं मिनरल्स ऐड करूंगी तो मैं क्या कर रही हूं? मिनरलाइजेशन, मैं सॉइल फर्टिलिटी को इंप्रूव कर रही हूं। और कहीं ना कहीं इनऑर्गेनिक मैटर से ना जैसे थोड़ा बहुत कालापन भी आता है सॉइल में, उसको ह्यूमस कहते हैं, ह्यूमिफिकेशन। तो humification with mineralization means soil is mature, soil is able to cultivate, आप जो चाहे कल्टीवेट कर सकते हो, ठीक है। अब देखो detritus, fragmentation, catabolism and leaching, ठीक है, ह्यूमस बन गया, मिनरलाइजेशन, एक तरीके से increasing soil fertility. Getting my point? अब क्या होगा, प्रोडक्शन और डीकंपोजिशन में फर्क क्या है? Process of synthesis of organic compound, getting my point, ये रिलेटेड है डायरेक्टली फोटोसिंथेसिस से, ठीक है। ये एनर्जी को क्या करता है? ट्रैप करता है और क्या बनाता है? बायोमास। Getting my point? मतलब छोटा छोटा मिलकर एक बड़ा पार्टिकल बनाता है। और डीकंपोजिशन इसका ऑपोजिट है, ये दोनों एक दूसरे के एंटागोनिस्टिक हैं। जो प्रोडक्शन में होगा डीकंपोजिशन में एग्जैक्टली उसका उल्टा होगा। प्रोसेस ऑफ ब्रेकिंग मतलब कॉम्प्लेक्स को तोड़ो सिंपलर में, ठीक है। Releases energy, releases inorganic nutrient from biomass, और बायोमास क्या है? ऑर्गेनिक। यहां पर किससे रिलेटेड है? ग्लूकोज से, ठीक है। 6 carbon compound C6H12O6। अब ट्रॉफिक लेवल्स क्या होते हैं? Each step of ecosystem covered by living organisms. Living organisms ने अपनी जगह खुद ही डिसाइड कर ली, ऑर्गेनिजम्स, ठीक है स्टूडेंट्स। अब क्या है? प्रोड्यूसर्स टॉप पर है, ठीक है, फिर प्राइमरी कंज्यूमर, सेकेंडरी और टर्शियरी। तो एक तरीके से ये क्या बन गया? Pyramid. This is sunlight, everything for ecosystem. अब फूड चेन क्या होता है? सिंपल कॉन्सेप्ट है, who eat whom.
It is actually inter relationship of trophic levels. जैसे प्रोड्यूसर्स हैं, उनको आप कह सकते हो कि हर्बीवोर्स ने खाया, then उनको प्राइमरी कार्निवोर्स ने खाया, then secondary carnivores ने खाया, ऐसे चेन चलती जाती है। मतलब एक ऑर्गेनिज्म दूसरे पे क्या है, डिपेंड है। For what? Dependence, for survival, for biomass, for energy. भाई क्या जरूरत है हर्बीवोर्स को ये प्रोड्यूसर्स को खाने की? For survival. Food chain का अगर एक भी मेंबर माइनस हो गया, ट्रॉफिक लेवल खत्म हो गया, वो फूड चेन इन फ्यूचर खत्म हो जाएगी। ठीक है, देखो सबसे कॉमन कौन सी होती है? ग्रेजिंग। अगर grazing is a type of terrestrial, ठीक है, गेटिंग my point. कैसे होगा ग्रेजिंग का? देखो ग्रास को किसने खाया? ग्रास हॉपर ने खाया। ये क्या हो गया? ये हो गया हर्बीवोर। ये क्या हो गया? Primary carnivore. Snake क्या हो गया? Secondary carnivore. और पिकॉक क्या हो गया? Tertiary carnivore. Getting my point? अब देखो चाहे टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम हो या एक्वेटिक इकोसिस्टम हो, सब में ट्रॉफिक लेवल्स होते हैं, तो हर टाइप की फूड चेन बनेगी। अब कोई भी वेजिटेशन है, ये प्रोड्यूसर हो गया, ठीक है, रैबिट क्या हो गया? हर्बीवोर हो गया, प्राइमरी कार्निवोर, प्राइमरी, ठीक है, सेकेंडरी कार्निवोर और टर्शियरी कार्निवोर। और ये ओवरऑल मिलाकर क्या है? ये ओवरऑल मिलाकर कंज्यूमर्स हैं। They are directly और इनडायरेक्टली डिपेंडेंट ऑन प्रोड्यूसर्स। ठीक है, उसके बाद आप पानी के लो, छोटे छोटे पेड़ पौधे हैं, उनको छोटे छोटे कीड़े मकोड़े ने खाया, फिर small crustacean, insect, fishes, large fish. Getting my point? तो ये क्या है? काफी लॉन्ग फूड चेन है।
आपकी एक फूड चेन में मिनिमम 3 से 4 ट्रॉफिक लेवल्स होने चाहिए, मतलब step by step arrangement of trophic level is food chain. उससे मैं पता चल जाएगा कि किसने किसको खाया, कौन किस पे डिपेंडेंट है, ठीक है। It is a food web, it is a network of food chain. देखो ये एक फूड वेब है, जब बहुत सारी फूड चेन जुड़ जाएंगी, मतलब ये फूड चेन है, इसका एक ट्रॉफिक लेवल है, ये दूसरे फूड चेन पे डिपेंडेंट है, फिर तीसरा फूड चेन चौथे पे डिपेंडेंट है। मतलब ये पहली फूड चेन है, फिर ये दूसरी फूड चेन है, ये तीसरी फूड चेन है, ये चौथी। तो ऐसा नहीं कि जाल बन गया है। एक फूड चेन का एक ट्रॉफिक लेवल दूसरे फूड चेन के दूसरे ट्रॉफिक लेवल पे डिपेंड कर सकता है। मतलब one trophic level of one food chain, बहुत ही सिंपल डेफिनेशन बता रही हूं, one trophic level of one food chain dependent on another trophic level. अब वो ट्रॉफिक लेवल कोई भी हो सकता है, another trophic level of another totally different food chain, ठीक है, गेटिंग my point. अब देखो, जैसे हम लोग या हमेशा हर ट्रॉफिक लेवल किससे स्टार्ट होगा? प्रोड्यूसर से, चाहे वो दुनिया का कोई भी फूड चेन हो, टेरेस्ट्रियल हो, एक्वेटिक हो, फलाना डिमका, कहीं पे भी प्लांट का होना जरूरी है। उसको स्मॉल क्रस्टेशियन ने खाया, फिर फिश ने खाया, फिर इस फिश को खाया। अब इसी पे ही एक्वेटिक प्लांट पे टैडपोल भी डिपेंडेंट है। ये पूरी एक दूसरी फूड चेन है, फ्रॉग को स्मॉल क्रस्टेशियन का, तो ये पूरा इंटरकनेक्टेड एक जाल बन गया। Food chains are interconnected to each other, resulting in the formation of food web. ठीक है, अब देखो एनर्जी फ्लो क्या होगा। अगर बायोमास एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में ट्रांसफर होगा तो डेफिनेटली एनर्जी का भी ट्रांसफर होगा। वो यूनिडायरेक्शनल है, कोई रिवर्स नहीं है, सोलर रेडिएशन चाहिए with rise in trophic level. ठीक है, अब देखो जीपीपी क्या है? Gross primary productivity. इसी में से ही लॉसेस भी कॉम्पनसेट होंगे। Getting my point? भाई मुझे एक बात बताओ, प्लांट ने खाना बनाया, खुद खाया, मेटाबॉलिज्म में गवा दिया, बचा क्या? एनपीपी। ठीक है, अब मुझे एक बात बताओ, अगर प्लांट जीपीपी बना रहा था, मान लो फोटोसिंथेसिस उसने किया ही और रेस्पिरेशन नहीं कर पाया, तब भी तो हर्बीवोर्स उसे खा सकते हैं, तो जीपीपी भी हर्बीवोर्स में गया। अब मान लो हमने तो एनपीपी काउंट किया था, एनपीपी काउंट करने का मतलब क्या है?
एनपीपी काउंट करने का मतलब क्या है स्टूडेंट्स? एनपीपी मतलब जीपीपी माइनस लॉसेस। अब मान लो प्लांट ने खाना बनाया, खुद यूज किया, लॉसेस भी करवा लिए, उसके बाद भी तो हर्बीवोर उसको खा सकता है। तो जीपीपी या फिर एनपीपी, ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी या फिर नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी, दोनों कंज्यूमर्स में चली जाती है। Getting my point? अब मान लो हर्बीवोर के अंदर जो था वो तो कार्निवोर में चला गया, मान लो हर्बीवोर कार्निवोर के खाने से पहले ही मर गया, एनर्जी ट्रांसफर टू डिकम्पोजर्स, मतलब again GPP NPP, GPP NPP. ठीक है, ये respiration caused energy requirement for maintenance of body rises, it is actually a metabolism. जैसे जैसे ट्रॉफिक लेवल बढ़ता जाएगा एनर्जी और बायोमास भी बढ़ता जाएगा। ठीक है, अब देखो ट्रॉफिक लेवल में 90% एनर्जी लॉस है, मतलब 10% लिंडमैन्स लॉ होगा, 10% लिंडमैन्स लॉ होगा। कहने का क्या मतलब है कि प्रोड्यूसर में जो भी बायोमास और एनर्जी है उसका सिर्फ 10% हर्बीवोर में गया, हर्बीवोर के पास जो बायोमास एनर्जी आई उसका 10% इसमें गया, कार्निवोर 1 के पास जो बायोमास एनर्जी थी उसका 10% कार्निवोर 2 में गया, मतलब ले दे के जा इसी में से रहा है। हर्बीवोर को काफी कुछ मिला प्रोड्यूसर से, कार्निवोर 1 को उससे कम मिला, इसको उससे भी ज्यादा कम मिला, तो इसका 10% ये निकलेगा, इसका 10% ये निकलेगा, इसका 10% ये निकलेगा। ठीक है स्टूडेंट्स, गेटिंग my point? अब ये नंबर बताया है, ये इंपॉर्टेंट है। अब आप खुद देखो, ये ट्रॉफिक लेवल है, ये सेकंड है, ये सेकेंडरी है और ये थर्ड है। Getting my point? अब देखो यहां पर जो ग्रीन प्लांट फोटोसिंथेसिस कर रहे थे उसका 10% इनको मिल गया, फिर इनका 10% इनको मिल गया और फिर ये। ठीक है, मुझे पता है आप लोग कहीं नहीं गए हो, जुड़े हुए हो, तो दोबारा लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। ये देखो, ये पूरा एक इकोसिस्टम बताया है। जैसे ये ग्रीन प्लांट्स हैं, इन्होंने फोटोसिंथेसिस से बायोमास प्रोड्यूस किया, इसका 10% इसमें चला गया, इसका 10%, ये सब किसमें आता है? ये लॉसेस की कैटेगरी में आता है। ये सब मेटाबॉलिज्म मींस ऑब्वियसली फूड की मैन्युफैक्चरिंग और फूड का यूटिलाइजेशन भी मेटाबॉलिज्म ही है। ठीक है, और फाइनली डिकम्पोजर्स।
अब हम लोग बात करें इकोलॉजिकल पिरामिड्स की। इकोलॉजिकल पिरामिड्स क्या होते हैं स्टूडेंट्स, बताओ। देखो, इकोलॉजिकल पिरामिड मतलब it depict interrelationship between various trophic levels. कुछ ऐसे बना सकते हैं, broad base and narrow apex. ये पहला ट्रॉफिक लेवल, दूसरा, तीसरा, चौथा। First trophic level, second trophic level, third trophic level and fourth trophic level. इनका अरेंजमेंट एक पिरामिड बनाता है। क्या बनाता है? पिरामिड बनाता है। Normal shape is always upright, ठीक है, नॉर्मली ये अपराइट ही रहते हैं, ये कभी कभार इन्वर्टेड भी हो जाते हैं और ये स्पिंडल शेप भी हो जाते हैं। मैक्सिमम केसेस में आपको पिरामिड अपराइट ही मिलेगा, इन्वर्टेड एंड स्पिंडल। ये क्या है? ये तीन तरीके के होते हैं। कैसे होंगे? Pyramid of number, count the number of organisms in each trophic level. ठीक है students, getting my point students? अब क्या होगा देखो, ये अपराइट भी हो सकता है, ठीक है, ये क्या है, अपराइट भी हो सकता है और स्पिंडल भी हो सकता है। अपराइट कैसे? देखो आप ग्रासलैंड को कंसीडर करो, यहां पर ग्रासेस का नंबर बहुत ज्यादा है। ग्रासेस का नंबर क्या है स्टूडेंट्स? बहुत ज्यादा है, ठीक है। उसके ऊपर मैंने कहा कि बहुत सारी बर्ड्स आ गई, बर्ड्स का नंबर ग्रासेस से कम होता है, या आप कह सकते हो कि आप ग्रास हॉपर ले लो, ग्रास हॉपर का नंबर ग्रासेस से क्या है, कम है। और अगर ग्रास हॉपर को बर्ड खाती है तो बर्ड का नंबर ग्रास हॉपर से कम है, ठीक है। अब आप जैसे कोई भी स्पिंडल शेप ले लो, जैसे मैंने कहा यहां पर ये आप एक ग्रासलैंड इकोसिस्टम ले लो और ये आप ट्री इकोसिस्टम ले लो। स्पिंडल कैसे बना? देखो जैसे ये एक ट्री है, ट्री का नंबर क्या है, एक ही है, ठीक है, ये ट्री है।
उसके ऊपर बहुत सारी बर्ड्स आकर बैठ गई हैं, स्मॉल स्मॉल बर्ड्स, और उसके साथ बिग बर्ड्स भी बैठी हैं, लेकिन उनका नंबर क्या है, थोड़ा सा कम है। तो ये कैसा बन गया, ऐसा स्पिंडल की तरह, ठीक है, गेटिंग my point. अब पिरामिड ऑफ बायोमास का मतलब क्या होता है, वेट, ठीक है। पिरामिड ऑफ बायोमास का मतलब क्या होता है, वेट। सपोज करो आप एक एक्वेटिक इकोसिस्टम ले लो, उसके अंदर बहुत सारे फाइटोप्लैंक्टन्स है, उसके अंदर क्या है स्टूडेंट्स, बहुत सारे फाइटोप्लैंक्टन्स है, बहुत सारे फाइटोप्लैंक्टन्स है। अब आप उनका वेट कर लो, उतना नहीं आएगा। उसके ऊपर एक स्मॉल फिशेस फीड कर रही है, ये क्या है, ये फाइटोप्लैंक्टन्स है, ये इन्वर्टेड बनेगा। आपने बहुत सारे फाइटोप्लैंक्टन्स लिए, उनका मास लिया, ठीक ठाक आया। फिर उसके ऊपर क्या है, स्मॉल फिशेस बैठ खाएंगी उसे। अब आपने स्मॉल फिशेस का वेट लिया तो स्मॉल फिशेस का वेट फाइटोप्लैंक्टन से ज्यादा आया, ठीक है। उसके बाद उन्हें बिग फिश ने खाया, बिग फिश। अगर इसका मैं नंबर का बनाऊं तो क्या होगा स्टूडेंट्स, इसका बना के देखना, बिग फिशेस, उनका वजन इससे भी ज्यादा आया, तो ये inverted. Pyramid of energy always upright, क्योंकि एनर्जी का लॉ होता है कि वो सिर्फ 10% लॉ से ही फ्लो करेगी, ऑलवेज एंड ऑलवेज अपराइट। आंख बंद करके लिख सकते हो। नंबर मतलब ट्रॉफिक लेवल पर नंबर को काउंट करो, बायोमास ट्रॉफिक लेवल पर वजन को काउंट करो, एनर्जी कितनी एनर्जी जा रही है, ठीक है। एक चीज और, इनको साइंटिस्ट एल्टॉन ने डिस्कवर किया था, तो एल्टोनियन पिरामिड कहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार neet में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। अब इकोलॉजिकल सक्सेशन क्या होता है? सक्सेशन मतलब डेवलपमेंट। सक्सेशन का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स? डेवलपमेंट, आगे बढ़ना, धीरे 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 आगे बढ़ना। अब सपोज करो जैसे पहले अर्थ बनी, अर्थ पर इन्वायरमेंटल कंडीशंस बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, बहुत ही बेकार थी। फिर धीरे धीरे उन पे, जैसे एक रॉक है, आपने रॉक को लिया, ये रॉक मान लो, अब यहां पर no water and then no air है, फिर भी ऑर्गेनिजम्स ग्रो करेंगे, किस टाइप के? लाइकन टाइप के।
लाइकन ग्रो होंगे, फिर धीरे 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 लाइकन के ग्रो होने से थोड़े से और ऑर्गेनिज्म बढ़े, फिर थोड़े थैलोफाइट आए, ब्रायोफाइट आए, उन्होंने रॉक को क्रिवाइसिस किया, धीरे धीरे वेदरिंग हुई, सॉइल बनी, सॉइल में फर्टिलिटी हुई, टेरिडोफाइट आए, जिम्नोफाइट्स आए, जिम्नोस्पर्म्स आए और एंजियोस्पर्म्स आए। तो यहां पर क्या हुआ, लीड टू सक्सेशन। ठीक है, तो जो पहली स्पीशीज आई ही थी, अब उन्हें दुनिया की कोई भी एनवायरमेंटल कंडीशन मिले उससे कोई मतलब नहीं है, वो है pioneer community. Group of species making a community in particular area और टाइम। इस बीच में जो आई इनसे सीरल कम्युनिटी। अब बीच में आई, एनवायरमेंटल कंडीशन ठीक नहीं थी, वो लड़ी, उन्होंने पैरासिटिज्म किया, कमेंसलिज्म किया, कंपटीशन हुआ, फाइनली जो स्पीशीज बची लास्ट तक, means they are the fittest one, वो है क्लाइमैक्स कम्युनिटी। ठीक है, अब प्राइमरी सक्सेशन का मतलब क्या होता है, एक मिनट। प्राइमरी सक्सेशन मतलब इनिशियली इमरजेंस ऑफ ऑर्गेनिजम्स। ठीक है, सेकेंडरी मतलब, सेकेंडरी सक्सेशन मतलब later on, occurs from primary, occurs from primary. ठीक है स्टूडेंट्स, अब जेरिक, मीसिक और हाइड्रिक सक्सेशन क्या होता है? देखो, जेरिक सक्सेशन मींस ऐसे एरिया में सक्सेशन होना, ऐसे एरिया में लिविंग ऑर्गेनिजम्स का पैदा होना, पायोनीर, सीरल और क्लाइमेक्स कंडीशन पे आना, जहां पर बहुत ही ड्राई और एरिड कंडीशंस है। इन कंडीशंस में नो वाटर, नो वाटर, कुछ भी नहीं है इनके पास, कोई फैसिलिटी नहीं है, पानी बहुत कम है। मीजिक मतलब एवरेज कंडीशन, ये एक तरीके से वेरी डिफिकल्ट कंडीशन हो गई। ये एवरेज कंडीशन में है, थोड़ा पानी आ गया, रेनफॉल हो गई, एटमॉस्फेयर अच्छा हो गया, मॉडरेट। हाइड्रिक मतलब गुड कंडीशन, अबंडेंट वाटर है हर चीज को करने के लिए, कोई भी मेटाबॉलिज्म हो, सर्वाइवल हो, रिप्रोडक्शन हो, एवरीथिंग। ठीक है, तो यहां से धीरे धीरे क्या हो गया, ये सक्सेशन और बेटर होता गया। ठीक है, जैसे यहां पर आपके लाइकन आए, फिर धीरे धीरे थोड़ा पानी आया, थैलोफाइट्स आए, गेटिंग my point, फिर ब्रायोफाइट्स आए, फिर और अच्छा पानी आ गया, टेरिडोफाइट्स आए, gymnosperms and finally angiosperm. और धीरे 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 इन प्लांट्स ने भी इन्वायरमेंट के साथ एडजस्ट करना सीख लिया। अब अगर हम न्यूट्रिएंट साइकिल के बारे में बात करें इकोसिस्टम के फंक्शन में, तो अगर साइकिल कोई भी देखो, न्यूट्रिएंट साइकिल का मतलब क्या होता है, nutrient flow between abiotic and biotic components. Getting my point? Air के साथ, वाटर के साथ, लैंड के साथ, बायोटिक में सब आ जाएंगे, प्रोड्यूसर्स भी, कंज्यूमर्स भी और डीकम्पोजर्स भी। मतलब चाहे प्रोड्यूसर है, डीकम्पोजर है या फिर कंज्यूमर है। अगर एटमॉस्फेयर पे कार्बन यूज कर रहा है कार्बन साइकिल, नाइट्रोजन यूज कर रहा है नाइट्रोजन साइकिल, पत्थर से फास्फोरस ले रहा है फास्फोरस साइकिल, सल्फर ले रहा है सल्फर साइकिल। ठीक है, अब देखो कार्बन साइकिल कैसे होगी, जैसे ये एटमॉस्फेयर है, ठीक है, अब एटमॉस्फेयर ने CO2 green plants को दे दिए, ठीक है, एनिमल्स हैं वो रेस्पिरेशन करते हैं, ग्रीन प्लांट्स भी रेस्पिरेशन करते हैं, रेस्पिरेशन, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया, क्या बनाया, रेस्पिरेशन से क्या निकाला, CO2, ये भी मिल गया। Getting my point? यहां पर अगर हम लोग डीकम्पोजर्स के बारे में बात करते हैं तो वो भी कहीं ना कहीं एटमॉस्फेयर को दे रहे हैं, ठीक है। कंबशन CO2, cycle मतलब यहां से चले हो और दोबारा यहां पर ही आपको आना है, ठीक है। अब देखो ये कैसे चल रहा है, dead organism, waste product, fossil fuel की बर्निंग, फैक्ट्री से इमिशंस निकल रहे हैं, ऑर्गेनिक कार्बन, एनिमल रेस्पिरेशन, ये पूरा इंटरेक्शन चल रहा है, ठीक है। एक चीज आप यहां पर भी लिख सकते हो, इंडस्ट्रियल एंड ऑटोमोबाइल इमिशंस, ये भी एटमॉस्फेयर में CO2 को कंट्रीब्यूट करती है। इसलिए कहते हैं do more afforestation, क्योंकि सब लोग मिलकर दे ही रहे हैं एटमॉस्फेयर को, सिर्फ green plants are taking, so do more afforestation.
ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखो अगर फॉस्फोरस साइकिल की बात करें तो फॉस्फोरस मेनली किस में रहता है स्टूडेंट्स? फॉस्फोरस जो एलिमेंट है found abundant in rocks, found abundant in rocks. अब रॉक्स में से इनको निकालना है तो ग्रोथ ऑन रॉक्स होनी चाहिए टू फैच it out. अब देखो यहां पर अगर मैं रॉक की बात करूं, रॉक में क्या है? रॉक में क्या है? फॉस्फोरस है। इसमें अगर ग्रोथ होगी या इसके ऊपर मान लो कोई लाइकन की ग्रोथ हो गई, उसके बाद माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ हो गई, तो फाइनली ये जो फॉस्फोरस है देखो इसकी क्या होगी? वेदरिंग भी होगी, इसकी वेदरिंग होगी, इसकी वेदरिंग होने से फॉस्फोरस किसमें चला जाएगा? सॉइल में चला जाएगा। सॉइल से किसमें चला जाएगा? अब देखो सॉइल से डायरेक्टली प्रोड्यूसर्स भी ले सकते हैं, एनपीके हमारा बहुत इंपॉर्टेंट है मिनरल न्यूट्रिशन में देखेंगे। Then consumers ने लिया, ठीक है, then decomposers, ठीक है, और डीकम्पोजर ने वापस से सॉइल में डाल दिया। मतलब ले देके फॉस्फोरस को हमें रॉक से क्या करना है? एक्सट्रैक्ट करना है, extracted from rock. Lithosphere, sediment, देखो यहां पर मैंने जो एबायोटिक कंपोनेंट है, जो एबायोटिक कंपोनेंट क्या है वो एयर है, ये क्या है? लिथोस्फीयर है। तो वैसे ही बायोटिक कंपोनेंट किस पे डिपेंडेंट है? इन दोनों पे डिपेंडेंट है। सिलेबस में आपके कार्बन और फॉस्फोरस साइकिल है, नाइट्रोजन साइकिल हम लोग मिनरल न्यूट्रिशन में नाइट्रोजन फिक्सेशन में देख लेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। सो फाइनली हमारा टॉपिक खत्म होता है स्टूडेंट्स। अगेन आपको क्या करना है, देखो एक सुपर डुपर सेशन के साथ हम लोग ने इस वन शॉट वीडियो खत्म कर लिया। अभी तक तो बहुत सारे वन शॉट वीडियो हो गए होंगे स्टूडेंट्स। आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करना है, neet यूजी का सब्सक्रिप्शन लेना है, 1 year and 2 year are best है। मेरा कोड आप यूज करेंगे 10% डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। तो ये आपका one shot one video ecosystem का खत्म होता है। जुड़े रहिए, नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, रेगुलर रहेंगे और बहुत सारी चीजों को ले सकते हैं, ठीक है। अब अगले सेशन में मिलेंगे students. Till then bye bye, have a nice day.